गाइस ये है यार्ड, यहाँ पे खड़ी हुई है गाड़ियाँ सब, ये देख सकते हो आप लोग।
यूट्यूब के नाम से गाड़ी है, यूट्यूब के नाम से गाड़ी है।
Okay so hey guys, welcome back to my YouTube channel. आप देख सकते हो कि कितनी गंदी शर्ट पहना हूँ और नहाया भी नहीं हूँ, सुबह से वीडियो बना रहा हूँ, है ना। तो आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा मेरी नई न्यू, एकदम ही न्यू Chetak के बारे में आज है वीडियो। तो चलो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ वीडियो देखना। मैं शॉर्ट वीडियो डाला था, उसमें बोला था कि अगर आपको लॉन्ग वीडियो चाहिए तो कमेंट को लाइक करना। तो कमेंट में लाइक आया है और एक दो जन का रिप्लाई आया है, तो मेरे को लगा कि हाँ बना सकते हैं, एक इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ कि अपनी मेरी Bajaj chetak kaisi hai, कैसे उसके परफॉर्मेंस है, और बहुत सारी बातें करेंगे हम इस वीडियो पे। और आप लोग पूरा वीडियो को एंड तक के देखना, आप लोगों को कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो पे। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। और चलता हूँ मैं अपनी Chetak के पास, घर के अंदर खड़ी है, चार्ज लगाया था और कितने चार्ज में कितना किलोमीटर का रेंज दे रही है, पूरी एक एक इस स्पेसिफिकेशन के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो पे। तो जो भी चैनल पे नए हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबाना मत भूलना। कमेंट करना, आपको वीडियो अच्छी लगे या बुरी लगे, जैसी भी लगे आप कमेंट कर दिया करो कि हम आगे चल के इम्प्रूव कर पाएँ खुद को और वीडियो क्वालिटी को भी और बहुत कुछ। तो मिलते हैं फिर वीडियो के अंदर। <laughs> तो गाइज़ आप लोग देख पा रहे हैं कि ये है Bajaj chetak जो कि 2024 की है और इसमें तीन वेरिएंट आते हैं। पहला बेस वेरिएंट जो आप देख पा रहे होगे, है ना, ये मेरा बेस वेरिएंट है। आप लोगों को पूरा दिखाता हूँ कि बेस वेरिएंट कैसा दिखता है। इसके बाद आता है सेकंड टॉप, फिर आता है टॉप वेरिएंट। इसकी प्राइस आती है, शोरूम प्राइस रहती है नाइन्टी फाइव थाउजेंड और एक्स आ, फिर उसके बाद आप फाइनेंस कराओगे तो इंटरेस्ट लग के थोड़ा ज़्यादा हो जाता है और बोलते हैं कि सब्सिडी भी आती है। तो मेरे दोस्तों के पास ओला भी है, बहुत सारी अलग-अलग ब्रांड की गाड़ियाँ भी थी। तो मेरी मम्मी को Chetak पसंद थी, उन्होंने चला के देखा था, तो इस वजह से घर वालों ने बोला कि Bajaj chetak ज़्यादा अच्छी है, इसलिए हम लोगों ने लिया है। आ, वैसे हम लोग ने टी वी एस की जो आई क्यूब आती है वो भी चलाए थे, वो भी देखे थे। तो ये मैं एकदम जल्दी जल्दी में लिए क्योंकि हमारी एक्टिवा जो थी वो ख़राब हो चुकी थी, इस वजह से उसको चेंज करना था। तो चेंज कर करके एक कोई ऐसी गाड़ी लेना था, तो हमने ली है ये Bajaj chetak, जो कि हमको देती है फुल चार्ज में 110 किलोमीटर की रेंज और कभी-कभार ज़्यादा भी दे देती है 113 के आसपास। और कंपनी क्लेम करती है 120 से 130 की रेंज फुल चार्ज में। और इसको चार्ज होने में लगता है छः छः घंटे टोटल फुल चार्ज होने में। अगर आपकी चार्जिंग 50 परसेंट पहले से ही है तो इसको ज़्यादा देर नहीं लगेगा, तीन चार घंटे के अंदर ही ये पूरी फुल चार्ज हो जाएगी। और मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है आ, हमारी इस Chetak को लेके, क्योंकि मैं एक्टिवा यूज़र था, मैंने एक्टिवा को बहुत रगड़ के यूज़ किया है। कम से कम मैंने आ, उसको यही एक लाख से ऊपर ही चला चुका था चार साल में, और बहुत ही ज़्यादा रगड़ के यूज़ किया हूँ। उसके बाद मैं ये गाड़ी का परफॉर्मेंस भी अच्छा है और इसकी टॉप स्पीड है सिक्सटी नाइन की टॉप स्पीड है। आ, इसमें कुछ पैक वैक नहीं लिए हैं हम लोग, टैक पैक वैक पैक आता है वो कुछ नहीं लिए हैं, प्योर एकदम बेस वेरिएंट है। और आप लोगों को इसकी डिक्की की स्पेस भी दिखाता हूँ। ये ऐसे चाबी को ऐसे करके अंदर पुश करके वो करोगे तो खुल जाती है। इसकी डिक्की ओला से छोटी है और कुछ कुछ इसमें डीमेरिट्स भी हैं, आप लोगों को वो भी बताऊंगा, क्योंकि आगे देख सकते हो स्पेस कम है तो इसमें सिलेंडर भी नहीं आ सकता है। और देखा जाए तो इसकी ओवरऑल बॉडी को देखें तो ये पूरी मेटेलिक है यहाँ, और ये ये भी मेटल का है, और ये थोड़ा सा वो प्लास्टिक जैसा होता है वो है, पर एकदम टाइट वाला है जिसको फाइबर या कुछ बोलते हैं। इसमें क्रोम फिनिश का ये फिनिशिंग वाला ये लगा हुआ है साइड गार्ड, और इसमें स्टैंड, मेन स्टैंड अलग से लगवाना पड़ता है जो कि यहाँ पे है। और इस पे अच्छी बात ये है कि इसकी बिल्ड क्वालिटी के वजह से हमने लिया है, और इसका जो चार्जर है वो ऑटो ऑटो कट हो जाता है इसका चार्जर। तो इसमें यही बात अच्छी है कि आप रात को लगा के भूल भी गए हो अपनी गाड़ी को चार्ज में, तो आप लोगों को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें ऑटो कट दिया हुआ है, फुल चार्ज होते ही आपका चार्जिंग बंद हो जाती है। ये मेरे को अच्छी बात लगी इसकी, बाकी गाड़ियों के जैसे डर नहीं है इसमें कुछ भी फुटने फाटने का। आ, और इसके सॉकअप, एक ही सॉकअप दिया हुआ है आगे में। यही था इस वीडियो पे। और हम हाँ <clears throat> तो ओवरऑल बॉडी आपने देख ली, डिक्की की स्पेस आपने चेक कर ली कैसी है, मीटर आपको दिखा देते हैं, मीटर आपने देख लिया। और देर थोड़ी सी लेग स्पेस और अच्छी है, इसमें दो आदमी बैठ सकते हैं, दो या तीन। और ये फैमिली फैमिली वाली एक्टिवा जैसे ही इसका परफॉर्मेंस है। अच्छी गाड़ी है, रफ़ एंड टफ यूज़ करने के लिए है, पर फिर भी रफ़ टफ यूज़ ना करें, सिटी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। मैं इसको हंड्रेड किलोमीटर पूरा घूम देता हूँ और दस किलोमीटर बचे रहते हैं जब जाके चार्ज करता हूँ। और इसके लिए बस इतना ही। और अगली वीडियो में आप लोग कमेंट करके बताएं कि और क्या-क्या जानना है इस गाड़ी के बारे में, तो उस टॉपिक के ऊपर हम वीडियो लेके आएंगे। तो I hope you guys enjoy this video, please make sure subscribe to my YouTube channel. और अलग-अलग मेरे चैनल पे वीडियोस आते रहती है। अगर आप लोगों को वीडियोस देखना पसंद है कुछ व्लॉग से रिलेटेड और कुछ अलग-अलग चीज़ों के बारे में, तो कमेंट करके बताना, आप लोगों के लिए वैसी ही वीडियो लेके आएंगे। धन्यवाद।